इस टॉप टेन की वीडियो को छोड़ना मत, क्योंकि 100 परसेंट सीटेट पास होगा। सोशल स्टडीज में हमने इस वीडियो में 10 क्वेश्चन ऐसे डाले हैं जो एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। देखिए, सीटेट के तूफान को पहली बारी में हमें पास करना है तो इस टॉप 10 की वीडियोस को छोड़ना नहीं होगा। और दोस्त, आपने अभी तक हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो कर लीजिए। दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट इंस्टॉल कर चुके हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि सीटेट का एग्जाम हमारी ऐप के अंदर से ही आएगा। इसके अंदर mock test, notes, PDF Hindi English दोनों लैंग्वेज में है, तो जल्दी से इंस्टॉल कीजिए दोस्तों। सब्सक्रिप्शन लीजिए, जैसे कि कल सब्सक्रिप्शन लिया चार लोगों ने, पूर्णिमा मिश्रा, कीर्ति गर्ग, ज्योति लाकड़ा और अंजू मिश्रा। आप भी लीजिए। तो चलिए, जैसा मैंने बताया कि टॉप टेन की वीडियो बिल्कुल नहीं छोड़नी, हंड्रेड परसेंट पास होगा आपका एग्जाम। दस क्वेश्चन करेंगे, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट। विजयनगर साम्राज्य में किसके शासनकाल के दौरान वास्को डिगामा भारत में आया था? देखिए, ये पुर्तगाली था वास्को डिगामा, और 20 मई 1948 को भारत के अंदर कालीकट में यह पहुंचा था। 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को कालीकट के तट पर यह पहुंचा और अफ्रीका के दक्षिणी दक्षिणी तट के आसपास सफल यात्रा करने के बाद में वास्को डी गामा ने यूरोप से एशिया के लिए समुद्री मार्ग की खोज की, जो जो स्थल मार्ग से मसाला व्यापार को कंट्रोल करने वाले मुस्लिम राष्ट्रों से होकर जाता था। उस समय विजयनगर के जो राजा थे वो थे Naresh Nayak. Option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन, प्राचीन रोम एक गणराज्य कब बन गया था? रोमन रिपब्लिक, बताइए। देखिए, जो ये रोमन रिपब्लिक था, जो ये रोम गणराज्य था, वो प्राचीन रोमन सिविलाइजेशन का ही एक हिस्सा था, ठीक है। और ये ट्रेडिशनली लगभग 509 बीसी पूर्व था और 27 बीसी, ये इसका पूरा काल 509 बीसी से 27 बीसी, ठीक है। रोमन एम्पायर की मैं बात कर रहा हूं यहां पर, तो आंसर आ जाएगा छठी शताब्दी ईसा पूर्व गणराज्य तब बन गया था रोमन रिपब्लिक, रोमन रिपब्लिक। चलिए, वर्णों में जातियां क्यों उत्पन्न हुई जो भारतीय समाज को संगठित करने का आधार बन गई? देखिए, चार वर्ण थे, ठीक है, पहला देखते हैं, वर्ण व्यवस्था के विरुद्ध प्रबल विरोध था जिससे जातियों का विकास हुआ, बिल्कुल भी नहीं। लोगों की सामाजिक व आर्थिक आवश्यकताओं में नियमित विस्तार के कारण नए कौशल से संपन्न लोगों की जरूरत थी। आदिवासी लोगों को वर्ण व्यवस्था में एकीकृत करने में समस्या थी। जाति वर्ण और जाति और वर्ण समान है। देखिए ऑप्शन नंबर थर्ड ठीक है। आदिवासी लोगों को कास्ट सिस्टम में एकीकृत करने में समस्या थी, इसीलिए वर्णों में जातियां उत्पन्न हुई। याद रखना कि जो जाति थी वो सब में नहीं थी, जाति थी वर्णों में। चार वर्ण थे, आपको पता है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये चारों के चार जो वर्ण थे इनके ऊपर ही जातियां लागू होती थी, लेकिन जनजातीय लोग इससे अलग थे। तो जनजातीय लोगों को वर्ण व्यवस्था में एकीकृत करने में समस्या थी, इसलिए वर्णों में जातियां उत्पन्न हुई जो भारतीय समाज को संगठित करने का आधार बन गई। तो ऑप्शन नंबर सी ठीक है। स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? देखिए सी राजगोपालाचारी 1948 से 1950 के बीच में स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल थे, सी राजगोपालाचारी। ठीक है, और याद रखना उन्नीस सौ बावन से चौवन तक वे मद्रास के मुख्यमंत्री रहे और 1959 में अलग-अलग मुद्दों पर कांग्रेसी नेताओं से मतभेद होने के कारण उन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया और फिर स्वतंत्र पार्टी का गठन भी कर लिया था। तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर ठीक होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस को 16 अगस्त 1946 में मनाया गया था, बताइए किसके द्वारा? बताइए। देखिए आंसर होगा यहां पर मुस्लिम संघ। क्या होगा? मुस्लिम संघ। देखिए मुस्लिम संघ जो था उसका ऑब्जेक्टिव था कि हिंदू मुस्लिम जो है एक साथ रहें, और मुस्लिम लीग जैसे हिंदुओं की कांग्रेस पार्टी थी वैसे ही मुस्लिमों की ये मुस्लिम लीग थी। ठीक है, और उनका कहना यह भी था कि हिंदू और मुस्लिम इकट्ठे नहीं रह सकते, उनको अलग चाहिए, दे कांट रिसाइड टुगेदर। तो बहुत सारी चीजें थी जो हम आगे जाके पढ़ेंगे। आगे चलते हैं। गांधीवादी समाचार पत्र अखबार इंडियन ओपिनियन किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? देखिए अगर मैं बात करूं गांधी के समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन, गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी, किस किस में होता था? गुजराती, हिंदी, तमिल और इंग्लिश, इन चार भाषाओं में होता था प्रकाशित। क्योंकि ये समाचार पत्र दक्षिण अफ्रीका में नस्लीय भेदभाव के खिलाफ लड़ने के लिए समर्पित था। याद रखना, दक्षिण अफ्रीका में नस्लीय जो भेदभाव था उसके खिलाफ लड़ने के लिए समर्पित था ये अखबार। ठीक है, देखिए कांग्रेस के सचिव थे मनसुखलाल नजर, वो इसके संपादक और प्रमुख आयोजक थे इस अखबार के। और समाचार पत्र के जो संपादक थे उसमें Herbert Kitchen, Henry Pollock, Albert West और मणिलाल गांधी शामिल थे। अकेले गांधी जी का काम नहीं था ये। तो आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा? ए और बी दोनों, इन चारों भाषाओं में था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके सामने? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अपने स्क्रीन पर। माफ कीजिएगा, स्क्रीन पर देखिए क्वेश्चन। मुगल बादशाह डैश ने आलमगीर की उपाधि धारण की। किसने धारण की थी? देखिए औरंगजेब था जिसने एडॉप्ट की थी टाइटल आलमगीर। उपाधि का मतलब है टाइटल, धारण का मतलब है adopt. Which Mughal emperor adopted the title Alamgir? Aurangzeb. ठीक है, और इसकी मृत्यु कब हुई? अगर मृत्यु की बात करें औरंगजेब की तो 1707 एडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 19वीं शताब्दी में मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की स्थापना किसके द्वारा की गई? बताइए। देखिए 19वीं शताब्दी में मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की जो स्थापना की थी वो गुरु घासीदास ने की थी। ठीक है, और यह विद्रोह तब शुरू हुआ था जब एक मुगल सैनिक ने सतनामी की हत्या कर दी थी। और यह आंदोलन 1657 में हरियाणा में, हरियाणा के नारनौल में शुरू हुआ। ठीक है, 1657 में हरियाणा के अंदर एक जगह है नारनौल, वहां पर यह शुरू हुआ। एक सतनामी की हत्या कर दी थी अंग्रेजों ने। ठीक है, सॉरी एक मुगल सैनिक ने, सॉरी मुगल सैनिक ने। आगे देखते हैं, किस विद्रोह को कुमाऊं के बारदोली के नाम से माना जाता है? बताओ, किस विद्रोह को कुमाऊं के बारदोली के नाम से जाना जाता है? देखिए सलाम सलिया सत्याग्रह को, सलाम सालिया सत्याग्रह को कुमाऊं के बारदोली के नाम से जाना जाता है। और इसका नेतृत्व किसने किया था? गांधी। ठीक है, गांधी के आह्वान पर राम सिंह धोनी, गांधी के कहने पर, इसकी जड़ तो गांधी ही थी, राम सिंह धोनी।
उन्होंने ये सत्याग्रह किया और कुमाऊं में ब्रिटिश शासन की जड़ें हिला दी थी इस सत्याग्रह ने, और पुलिस की बर्बरता बर्बरता के कारण कई लोग सलाम सत्याग्रह में मारे भी गए थे। अगला देखते हैं, चौहान राजा सोमेश्वरा और उनकी रानी कर्पूरा देवी द्वारा डैश को 1116 ईस्वी पूर्व में जन्म दिया गया। पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान थे एक राजपूत राजा, उनके पापा थे राजा सोमेश्वरा और उनकी पत्नी कर्पूरा देवी, यानी कि पृथ्वीराज चौहान की मम्मी। और ये राजपूत राजा थे पृथ्वीराज चौहान, जिन्होंने दिल्ली पर शासन किया था। क्या किया था? दिल्ली पर शासन। और उनका जन्म हुआ था ग्यारह सौ छियासठ ईस्वी पूर्व में, जैसा कि आपने क्वेश्चन के अंदर देख ही लिया था। और उन्हें राय पिथौरा और प्रीवी राजपूत के नाम से भी जाना जाता है। कि निक नेम क्या थे? राय पिथौरा। और राय पिथौरा के अलावा प्रीवी राजपूत। चौहान वंशीय राजा था ये। क्या था? चौहान वंशीय राजा, ठीक है। और ये राजस्थान के अजमेर से ताल्लुक रखते थे। इसने अपने विद्रोही चचेरे भाई नागार्जुन को हराया और नागार्जुन से गुदापुरा क्षेत्र को पुनः प्राप्त कर लिया था, ठीक है। और इनका, इनके प्रेम संबंध थे संयोगिता के साथ, जिसके कारण ही दिल्ली के शासकों के साथ दुश्मनी बन गई थी पृथ्वीराज चौहान की। और ये जो संयोगिता के साथ कनेक्शन था ये उनकी माँ के रिश्तेदारी की तरफ से था। तो बहुत डीप चीजें मैंने आपको बताई। और ग्यारह सौ इक्यानवे में टेरेन की पहली लड़ाई पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में भी लड़ी गई और इसे चौहानों ने जीता था। बाद में ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया और दिल्ली की गद्दी पर फिर से कब्जा कर लिया। चंद्रबरदाई पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि और राजमित्र थे। ये सारी चीजें भी मैंने आज इस वीडियो में आपको बता दी, क्योंकि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि आज की ये वीडियो कैसी थी। आज की ये वीडियो थी टॉप टेन की ऐसी वीडियो जो आपको बिल्कुल नहीं छोड़नी थी और आपने बिल्कुल छोड़ी भी नहीं होगी। तो यही वीडियोस आपके लिए बार-बार आती रहेंगी, बशर्ते आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे बैक टू स्कूल की एंड्रॉइड एप्लीकेशन को जल्दी से इंस्टॉल करें। दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट इंस्टॉल कर चुके हैं, उनका एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर निकलने वाला है, क्योंकि चार स्टूडेंट जिन्होंने कल सब्सक्रिप्शन लिया था उनको पता है कि नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा जो क्वेश्चंस आएंगे वो हमारी बैक टू स्कूल की ऐप के अंदर से ही आएंगे। तो जल्दी से इंस्टॉल करें, सब्सक्रिप्शन लें। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी। टेक केयर दोस्तों।